Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, mop up राउंड की चॉइस फिलिंग की आज लास्ट डेट है। मेरी उन बच्चों से रिक्वेस्ट है जिनको स्टेट में seat मिल गई है, वो कैंडिडेट एमसीसी के mop up राउंड में चॉइस फिल नहीं करें, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो एमसीसी के mop up राउंड में सिर्फ ये देखने के लिए चॉइस फिल करते हैं कि हमें कौन सी seat मिल रही है। काफ़ी सारे स्टेट की ये भी कंडीशन होती है कि वो second राउंड की seat को नहीं छोड़ सकते, फिर भी वो एमसीसी के mop up राउंड में चॉइस फिल कर देते हैं ये देखने के लिए कि उनको कौन सी seat मिल रही है। अगर कैंडिडेट को mop up राउंड में seat अलॉट हो जाती है और वो स्टेट की seat को छोड़ नहीं सकते तो उनको सिक्योरिटी मनी का नुकसान तो है ही, साथ में वो seat भी ब्लॉक कर रहे हैं। मतलब कि उन कैंडिडेट्स की seat को रोक रहे हैं जो second राउंड की कट ऑफ के लोअर कैंडिडेट हैं। उन कैंडिडेट को seat की बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, वो भी admission का इंतजार कर रहे हैं। आप उनकी जगह होते तो आप क्या करते, उनकी भावनाओं को भी आप समझो। हालांकि ये seat लोअर कैंडिडेट को स्ट्रे राउंड में मिल जाएगी, मगर नुकसान उन कैंडिडेट्स को होगा जिन्होंने mop up राउंड में mbbs के बाद bds का ऑप्शन फिल किया है। मतलब ये है कि उनको mop up राउंड में bds मिल जाएगा, मगर उनसे लोअर कैंडिडेट को स्ट्रे में mbbs मिलेगा, क्योंकि stray vacancy round में अपग्रेड का कोई ऑप्शन नहीं है। जिनने जिन कैंडिडेट ने mop up राउंड में seat छोड़ी है वो stray vacancy round के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, और वो कैंडिडेट भी एलिजिबल नहीं होंगे जिनको mop up राउंड में seat अलॉट हो गई है, चाहे वो bds ही क्यों ना हो। तो अगर आप एमसीसी के mop up राउंड में seat नहीं लेना चाहते हैं, क्योंकि आप स्टेट के राउंड में seat ले चुके हैं और उनको छोड़ नहीं सकते उस seat को, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि mop up में चॉइस फिल ना करें। तो ये एक छोटा सा रिक्वेस्ट था, मानेंगे तो सभी को फायदा होगा। बाकी नए वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।